हेलो दोस्तों, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि indian navy की तरफ से आपको एसएसआर का रिक्रूटमेंट आपको बहुत जल्दी आपको अपकमिंग डेट्स में देखने के लिए मिल जाएगा। और जो रिक्रूटमेंट निकला है आपको अग्निवीर की तरफ से निकला गया है। अगर आप अब के टाइम में इस टाइम में जाके इसका indian navy के ऑफिशियल वेबसाइट में जाके इस रिक्रूटमेंट को चेक करोगे तो आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि आपको ऑफिशियल आने से पहले कुछ आपका टीजर निकलता है, आपको पता चल जाता है। इस तरह के आपको ये आपको अनऑफिशियल मतलब कुछ दिनों में अपकमिंग डेट में आपको जरूर देखने के लिए मिल जाएगा। जब इसका ऑफिशियल भी आ जाएगा आपको अलग से वीडियो बना के भी मैं बता दूंगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे इसको कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। इस वीडियो में मैं आज आपको पूरी जानकारी दूंगा। और अगर आपको इसका पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो को भी चाहिए होगा तो वीडियो के नीचे इसका डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक पीडीएफ, पीडीएफ का लिंक भी दे दिया हूँ, आप जाके डाउनलोड भी कर सकते हो। अब बिना कोई देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल में सिलेक्ट कर लीजिए। अब हम बात करेंगे जो एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में बात करते हैं तो कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अनमेरिड कैंडिडेट मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हो, लेकिन अनमेरिड होना जरूरी है। और जो टोटल कितना पोस्ट आपको अपकमिंग देखने के लिए मिलेगा, चौदह सौ आपको पोस्ट देखने के लिए मिलेगा। जिधर आपको मिनिमम आपको फीमेल के लिए आपको फीमेल के लिए आप इधर देख सकते हो दो सौ अस्सी पोस्ट का आपको रिजर्व रख दिया गया है। आपको मैक्सिमम पोस्ट दो सौ अस्सी आपको फीमेल के लिए मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, नीचे आने के बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। अगर आप अप्लाई करते हो आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। अगर आप टेंथ प्लस टू मतलब प्लस टू पास आउट हो चुके हो तो जरूर अप्लाई कर सकते हो। उसके साथ अग-, अगर आप अप्लाई कर रहे तो आपका मैथ या फिजिक्स आपका होना जरूरी है। और मैथ या फिजिक्स के साथ आपका केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर अगर आपका कौन सा भी सब्जेक्ट है तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आप वीडियो को पूरा आखिर तक देखिए पूरी जानकारी पाने के लिए। और कुछ डाउट रहता है तो कमेंट के माध्यम से आप हमें पूछ भी सकते हो, हम आपका रिप्लाई भी जरूर देंगे। और एज के बारे में बात करते हैं तो एज के बारे में ध्यान से सुनिए दोस्तों। आप बॉर्न मतलब डीओ भी आपका कब किसके बीच में आपका होना चाहिए। मई एक तारीख दो हज़ार दो से शुरू होकर आपका इकतीस अक्टूबर दो हज़ार पाँच अगर आपका इसके बीच में अगर आपका डी ओ बी मतलब डेट ऑफ बर्थ है तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, नीचे आने के बाद आपको मैरिटल स्टेटस के बारे में बताऊंगा कि मैरिटल स्टेटस मतलब अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो मैं आपको पहले से बताया था, अगर आप फीमेल या मेल या फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपका अनमेरिड आना जरूर है। अगर आप मैरिड शादीशुदा हो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, आपका एज होके भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। और ड्यूरेशन ऑफ सर्विस मतलब आपको पता होना चाहिए कि ना, टर्म एंड कंडीशन के बारे में बात करते हो आपको कितना साल आपको इसका नौकरी देखने के लिए मिलेगा, आपको पता होना चाहिए। आर्मी, नेवी, एयरफोर्स कौन सा भी हो, अगर आप वो अग्निपथ मतलब अग्निवीर लग गया तो आपको चार साल का आपको रिक्रूटमेंट देखने के लिए मिलेगा। इधर भी आपको चार साल का रिक्रूटमेंट मिलेगा और चार साल के बाद पच्चीस परसेंट का आपको रिजर्वेशन आपका रख दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, लीव के बारे में बात करते हैं, मतलब आपको कितना दिन आपको लीव देखने के लिए मिलेगा। पर ईयर आपको तीस दिन का आपको छूट छुट्टी मिलेगा, मतलब पूरे ईयर में आपको तीस दिन का छूट मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। और पे अलाउंस के बारे में बात करते हैं तो आपको कितना सैलरी भी देखने के लिए मिलेगा। अगर रिक्रूटमेंट में अगर आपका नाम आ जाता है, मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है, तो आपको कितना सैलरी मिलेगा, तीस हज़ार पर मंथ आपका सैलरी मिलेगा। और सैलरी के बारे में आपको इधर ही देख सकते हो, टेबल में भी आपको पूरा डिटेल में बता देता हूँ। और इधर देख सकते हो सेवा निधि के बारे में बता देता हूँ, तो आपको पूरा सैलरी के बारे में पूरा अच्छे से डिटेल्स आपको बता दिया गया है। आप इधर देख सकते हो, अगर आप रिक्रूटमेंट में अगर आप नाम लग जाता है तो आपको पहले साल में चार साल का होता है ना, पहले साल में आपको तीस साल का सैलरी मिल जाएगा और दूसरे ईयर में आपको तैंतीस साल तैंतीस thirty thousand thirty thirty three thousand का आपका सैलरी मिलेगा और थर्ड ईयर में आपको थर्टी सिक्स छत्तीस हज़ार पाँच सौ आपका सैलरी मिलेगा और आपको आखिरी साल में आपको चालीस हज़ार का आपको पेमेंट्स के लिए आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और जिधर आपको इन हैंड में आपको इधर देख सकते हो इक्कीस हज़ार का आपका रख दिया जाएगा और contribution to Agniveer corps fund में आपको तीस परसेंट रख दिया जाएगा और contribution to corps fund on G O L में आपको इधर आप देख सकते हो कितना परसेंट आपको रख दिया गया है, जो आपको टोटल कुल मिला के जो कंट्रीब्यूशन के लिए आपको पाँच पाँच लाख दो आपको देखने के लिए मिलेगा। और नीचे आने के बाद आपको इधर देख सकते हो लाइफ इंश्योरेंस कवर के लिए आपको अगर आपका लाइफ इंश्योरेंस कवर कुछ प्रॉब्लम होता है तो आपको अड़तालीस लाख का आपको देखने के लिए मिलेगा। और डेथ के लिए अगर आप दुर्घटना कारण से अगर आपका कुछ दुर्घटना के कारण से अगर आपका देहांत हो जाता है तो आपको अड़तालीस लाख आपको जरूर देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। डीजल डिजेबिलिटी के बारे में बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या मतलब आपका पूरा आपको डिटेल में आपको बता दिया गया, आपको पीडीएफ भी दे दूंगा आपको पूरा अच्छे से जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं आपको वही बता दूंगा। वो सारे पॉइंट को बता देने से वीडियो पूरा लंबा हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। बारह नंबर पॉइंट में आप इधर देख सकते हो एनरोलमेंट एज रेगुलर कार्ड, मतलब आपको कितना आपको देखने के लिए मिलेगा रेगुलर कार्ड के लिए और इरेगुलर कार्ड के लिए कितना आपको पूरा डिटेल में बता दिया गया है। और नीचे आने के बाद आप इधर देख सकते हो पंद्रह नंबर पॉइंट में एक्स सर्विसमैन स्टेटस हो तो Agniveer will not be eligible for ex serviceman status आपको देखने के लिए मिलेगा। और सत्रह नंबर पॉइंट में आपको बता देता हूँ, आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में आपको ध्यान से सुनना होगा। सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या रहेगा, selection process selection process of Agniveer SSR batch will include the stages. आप आपको पहले short list computer based online exam आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर आप शॉर्ट लिस्ट कंप्यूटर एग्जाम को क्वालिफाई कर जाते हो उसके बाद आपका नेक्स्ट प्रोसेस रहता है रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम का आपको दूसरा प्रोसेस, अगर आपको इसको भी क्लियर करते हो आपको पीएफटी आपको क्लियर करना पड़ेगा। पीएफटी क्लियर करने का आपको कुछ इनिशियल आपका मेडिकल आपका कुछ चेकअप होगा और चेकअप होने का बाद आपको इधर देख सकते हो फाइनल रिक्रूटमेंट मेडिकल एग्जाम, मतलब आपको फाइनल आपको मेरिट लिस्ट मतलब मेरिट लिस्ट नाम से आने से पहले आपका फाइनल मेडिकल आपका किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपको इधर नीचे आने के बाद आप इधर देख सकते हो।
इधर आपको जो बता दिया पूरा सत्रह नंबर पॉइंट में आपको पूरा अच्छे से बता दिया। और इधर आपको पूरा सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, मतलब आपका जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, कौन कितना क्वेश्चन आएगा और आपको कौन से एग्जाम में कितना क्वेश्चन आएगा, कितना टाइम मिलेगा, पूरा डिटेल में बता देता हूँ। The question paper will be computer based with a total hundred, मतलब आपको एक सौ नंबर, हंड्रेड नंबर का आपको क्वेश्चन आएगा, जिधर आपको एक क्वेश्चन का एक मार्क मिलेगा, एक क्वेश्चन एक का एक मार्क का आपको किया गया है। The question paper will be आपकी इधर देख सकते हो हिंदी और इंग्लिश आपको दोनों लैंग्वेज में आपको देखने के लिए मिलेगा। हिंदी से आता, हिंदी से कर सकते हो, नहीं तो इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको जरूर देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप इधर जो एग्जाम में आपको क्वेश्चन आएगा, आपको ऑब्जेक्टिव मतलब मल्टी चॉइस आपको क्वेश्चन, मल्टी चॉइस आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं the question paper will be comprise the four section, आपको इंग्लिश, साइंस, मैथ, मैथमेटिक्स और जनरल अवेयरनेस से आपको क्वेश्चन, आपको इस टॉपिक से आपको क्वेश्चन आएगा। ठीक है दोस्तों, आपको इधर बता दिया कि कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आएगा। और नीचे आने के बाद आपको इधर देख सकते हो आपको ऑफिशियल साइट भी दिया गया है। अगर आपको कुछ अपकमिंग डेट भी जानना है, मतलब एसएसआर या नेवी के बारे में कुछ आपको ऑफिशियली अपकमिंग भी जानना चाहते हो तो इसका ऑफिशियल साइट भी दे दिया गया है। और जो आपका टाइम ड्यूरेशन, मतलब आपको एग्जाम पूरा क्वालिफाई करने के लिए, पहला स्टेज एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए पूरा आपको एक घंटा का टाइम दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, और नीचे आने के बाद आप इधर देख सकते हो आपको इधर पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर, अगर आप एक क्वेश्चन को रॉन्ग करते हो तो आपको कितना माइनस कर दिया जाएगा, 0.25 मार्क का आपको नेगेटिव मार्क भी जरूर देखने के लिए मिलेगा। अगर आप रिटर्न के लिए अगर आप प्रिपेयर हो रहे हो तो आपको पूरा अच्छे से प्रिपेयर होना है, क्योंकि 0.25 का नेगेटिव मार्क मिल रहा है। अगर आप मन मर्जी से पूरा ना, कुछ कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो तुक्का लगा के मार दोगे तो आपको उधर आपको घाटा हो जाएगा, नेगेटिव मार्क भी पड़ता है ना, आपका कुछ माइनस भी हो जाएगा। एग्जामिनेशन फी के बारे में बात करते हैं तो आपको कितना रुपया देखने के लिए मिलेगा अगर आप अप्लाई करते हो तो आप इधर देख सकते हो टोटल आपको 550 रुपया देके आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। 550 रुपया उसके साथ आपको 18% जीएसटी भी आपको उसको उधर आपको देना पड़ेगा। थोड़ा थोड़ा मेरे हिसाब से थोड़ा ज़्यादा इधर आपको देखने के लिए मिलेगा एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन फी के बारे में। ठीक है दोस्तों, और नीचे आने के बाद आप इधर देख सकते हो तो कैंडिडेट आपको अगर आप मतलब स्टेज वन को कंप्लीट कर जाते हो तो स्टेज टू में आपको रिटन एग्जाम प्लस आपको पीएफटी और इनिशियल मेडिकल टेस्ट भी आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और पहले स्टेज को पार करने के बाद ही आपको दूसरे स्टेज में एंट्री करना पड़ेगा। अगर आप पहले स्टेज में कुछ आपका मतलब अगर आप सोच लो कि अगर आप मैथ, इंग्लिश, हिंदी सारे में अगर आप ए, मतलब आप सारे में अगर आप हो जाते हो, मतलब आपका मेरिट आ जाता है, अगर आपका साइंस में रह जाता है आपको नहीं क्वालिफाई कर दिया जाएगा, आपको पूरे सब्जेक्ट में आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और इधर आपको देख सकते हो बाईस नंबर पॉइंट में आपको फिजिकल दो नंबर स्टेज टू के लिए आपको फिजिकल स्टैंडर्ड भी आपको बता दिया गया है, कितना आपका फिजिकल स्टैंडर्ड रहेगा, ध्यान से सुनिए। जेंडर के बारे में बात करते हैं तो मेल के लिए मैं आपको बता देता हूँ वन पॉइंट किलोमीटर का रनिंग कर दिया जाएगा, जिधर आपको 6 मिनट 30 सेकंड के अंदर आपको पूरा रनिंग को कंप्लीट करना पड़ेगा। और जिधर आपको उठक बैठक में आपको 20 बार आपको उठक बैठक करना पड़ेगा, पुशअप आपको 12 पुशअप मारना पड़ेगा। और इधर आपको सिटअप आपको कुछ नहीं देखने के लिए मिला मेल के लिए। और फीमेल के लिए बात करेंगे तो आपको पूरा 1.6 किलोमीटर और रनिंग को आपको पूरा 8 मिनट का टाइम मिलेगा। और उठक बैठक आपको 15 बार आपको करना पड़ेगा, पुशअप आपको नहीं मिलेगा फीमेल कैंडिडेट के लिए। और इधर आपको सिटअप आपको 10 पीस सिटअप आपको मारना पड़ेगा फीमेल कैंडिडेट के लिए। ठीक है दोस्तों, आप इधर देख सकते हो पूरा अच्छे से मैं आपको बता दिया। इनिशियल मेडिकल मेडिकल एग्जामिनेशन आपको देना पड़ेगा, मतलब आपका कुछ इनिशियल एग्जाम में आपको कुछ आपका आई टेस्ट और इधर आपको डिस्टेंस विजन लॉन्ग विजन आपका कुछ आई टेस्ट आपको कर दिया जाएगा। जिधर आपको आँख में कुछ प्रॉब्लम है आपको चश्मा लेके आप यूज़ नहीं कर सकते हो उस मेडिकल एग्जाम में, आपको चश्मा आपको एलिजिबल नहीं रहेगा। मेरिट लिस्ट किस तरह का बनेगा, मेरिट लिस्ट अगर आप पहले स्टेज को क्लियर कर जाते हो, दूसरे स्टेज को क्लियर करके आपका जो दूसरे स्टेज में अगर आपका मेरिट लिस्ट दूसरे स्टेज के हिसाब से आपका मेरिट लिस्ट बनेगा, उधर आपको फिजिकल मेडिकल दोनों उसको पूरा अच्छे से क्लियर करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और नीचे आने के बाद आप इधर देख सकते हो स्टेज थ्री, स्टेज टू को कल मतलब कंप्लीट करने के बाद आपको स्टेज थ्री में आपको फाइनल फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन क्लियर करने के बाद आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, जिधर आपको रिक्रूटमेंट आपका जरूर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फाइनल रिक्रूटमेंट में मेडिकल में उधर आपको मेडिकल नॉर्मल आपका eye test, long vision, knock knee problem, उस टाइप का आपको स्टैंडर्ड मेडिकल स्टैंडर्ड आपको देखने के लिए मिलेगा। अगर आपका मेडिकल मेडिकल के लिए कुछ भी प्रॉब्लम है तो आपसे उसको सॉल्व कर लीजिए, मतलब आपको अच्छे से नॉक नी का प्रॉब्लम है तो आप अच्छे से उसको सिंपल की तरह से आपको उसको अच्छे से कर सकते हो भी। इस वीडियो में मैं आज आपको पूरी जानकारी दे दिया indian navy का एसएसआर का जो रिक्रूटमेंट आया है उसको कौन अप्लाई कर सकते हैं, अपकमिंग डेट में इसका जरूर देखने के लिए मिलेगा। और अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया और इस तरह के और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को एक लाइक भी कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।